हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यटूब चैनल पर तो इस वोड़ो में हम आपको अतने वाले हैं कि अगर इन्फिनिक्स मोवाईल का बुलतूद आन है लेकिन किसी भी डिवाइस में सो नहीं कर रहा है तो कैसे फिक्स करें तो अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले आपको मोवाईल के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा नीचे आना है और यहां पर एक आप्शन मिलेगा एप्स का या एप मेनेजमेंट का जहां पर सभी आप रहते हैं तो द की साइड एक औाप्शन मिलेगा 3. या 2. का इस पे क्लिक करके आपको सो सिस्टम पर या सो आल एप पर क्लीक कर देना है सबी एप यहाप सो हो जाएंगे अब sonra Left के वार में क्लिक करके उपर लिखना है Bluetooth तो यहां पर Bluetooth आ जाएगा Bluetooth पे क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर force stop का एक option है, force stop पर क्लिक करके force stop कर देना है, फिर आपको यहाँ पर एक option मिलेगा, storage, usage या storage का, एक option आपके phone में नीचे या उपर हो सकता है, तो आपको storage, usage या storage पर क्लिक कर देना है, फिर आपको clear data पर क्लिक करना है, फिर ok कर देना है, फिर back आना है, देखें यहाँ पर B पर आएंगे Bluetooth मिल जाएगा इस पर क्लिकर करके यहाँ से भी आप कर सकते हैं फिर Mobile की Home स्क्रीन पर आना है अब देखिए अगर Settings में जाने के बाद यहाँ पर App जो Settings है आपके फोन में नहीं मिल लई है तो आप उपर Search बार में क्लिक करके App लिखेंगे तो यहाँ पर App Management या Apps नाम का Option आएगा यह Option आपके फोन में नीची या उपर हो सकता है तो थोड़ा खोज लेना फिर आपको इस पर क्लिक करना है फिर App Management या Manage App पर क्लिक करके आप So System करके So All App करके यहाँ से भी आप Bluetooth को Clear Data कर सकते है फिर गाइस मोवाइल के Home Screen पे आना है फिर अपने मोवाइल को एक बार Switch Off करके Switch On करना है या Rebuit या Restart भी कर सकते है फिर आप अपने Bluetooth को On करना जो भी Find वाली या फिर Search वाली प्रॉलम आ रही है 100% Fix हो जाएगी करना टिक साथ गाइस तो आज की डूम बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू